हे गाइस, कैसे हैं सभी लोग? बढ़िया। चलिए आज Thermodynamics या फिर आप कह सकते हैं कि जिंदगी का एक बढ़िया चीज सीखते हैं जो वास्तव में ट्रुथ होती है स्टूडेंट्स, राइट? देखिए, जिंदगी में अगर आपको कामयाबी चाहिए स्टूडेंट्स तो आपके अंदर आग होनी चाहिए, जिगर में बड़ी आग है, राइट? और सिर्फ आग होने से ही कुछ नहीं होगा, बाहर का कंपटीशन बहुत ज्यादा होना चाहिए, जिसको हम कह सकते हैं कि प्रेशर बहुत ज्यादा होना चाहिए। मान लीजिए आपके अंदर आग बहुत है लेकिन बाहर कोई और कोई है ही नहीं, इंसान का वजूद इंसान से ही है। अगर कोई दूसरा इंसान नहीं होगा, फॉर एग्जाम्पल अगर आप अकेले पार्टिसिपेंट हो मेडिकल या आईआईटी के लिए, तो डेफिनेटली आप क्वालिफाई कर जाओगे एग्जाम को, क्योंकि कोई कंपटीशन में है ही नहीं, एक बंदा है और हजार सीट हैं, तो क्या पढ़ोगे आप? पढ़ोगे ही नहीं, ऐसी जगह पे आप कुछ नहीं पढ़ोगे। तो चलिए मैं आपको समझाता हूं, टाइम बर्बाद नहीं करता हूं। अंदर की आग और बाहर का प्रेशर जितना ज्यादा होगा, work done उतना बेहतरीन होगा, कामयाबी उतनी अच्छी होगी, सक्सेस उतनी ज्यादा होगी। मैं लाइफ से, अ, इसको ना ज्यादा जोड़ते हुए, क्योंकि अगर मैं बात करूंगा तो Thermodynamics में रात हो जाएगी, राइट? तो मैं सीधे उस बात पे आता हूं स्टूडेंट्स, आप कैसे कंपेयर करोगे कि कहां work done ज्यादा होगा, कहां work done कम होगा, राइट स्टूडेंट्स? तो आप विजुलाइज करिए, क्योंकि अभी मैं बोर्ड पे तो तब आऊंगा जब मैं आपको वेदांतु के यूट्यूब चैनल पे पढ़ाऊंगा, राइट स्टूडेंट्स? अभी तो विजुलाइज कराने आया हूं और लाइफ से कोरिलेट करके आप सिखा दूंगा कि कब work done ज्यादा होगा स्टूडेंट्स। देखिए, आप एक सिलेंडर लीजिए, क्लोज सिस्टम है, उसमें गैस भरी हुई है और पिस्टन लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? पिस्टन लगा हुआ है। अंदर गैस के मॉलिक्यूल्स भड़बड़ा रहे हैं कि यार कब आजादी मिलेगी, आजादी मिलेगी, आजादी के लिए चिल्ला रहे हैं। लेकिन भैया किसी ने पिस्टन पे ताला लगा दिया है, है कि नहीं? बाहर से पिस्टन पे ताला लगा हुआ है, तो आजादी तो मिल नहीं रही है गैस को। तो देखिए, हम आज अभी इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ isothermal process की बात करेंगे। टोटल पांच वाक्यों से मैं पूरी Thermodynamics आपको विजुअलाइज करा दूंगा स्टूडेंट्स। अभी हम बिल्कुल कोई, अ, न्यूमेरिकल फॉर्मूला नहीं लिखने वाले हैं। अभी पहला राउंड सिर्फ और सिर्फ हम बात क्या करने वाले हैं स्टूडेंट्स, विजुअलाइज कैसे करने। मैं चार प्रोसेस की बात करूंगा और चारों प्रोसेस विदाउट फॉर्मूला आपको विजुअलाइज कर दूंगा कि कब किसमें work done ज्यादा आएगा students. Okay, should be start. लेकिन उससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे ऐसे ही चीजें आपको अगर चाहिए, बेहतरीन चीजें नए अंदाज में, बिल्कुल नया अंदाज, किसी का कॉपी नहीं है। आप कहीं कंपेयर कर लेना, पूरी दुनिया में यूट्यूब चैनल पे कहीं भी कंपेयर कर लेना, HSP कभी किसी की कॉपी नहीं करता, राइट स्टूडेंट्स? तो मैं क्या कह रहा हूं, पहला स्टेप लेते हैं कि मान लो बाहर का प्रेशर जीरो है और पिस्टन को आप फ्रीली मूव करने दीजिए, क्या उसको कोई प्रेशर मिल रहा है? नहीं मिल रहा। External pressure is zero, so work done by the system will be zero. कोई वर्क नहीं करेगा system. Are you getting my point students? मान लो सिस्टम के अंदर का प्रेशर 10 एटमॉस्फेयर है और बाहर का प्रेशर 1 एटमॉस्फेयर है, तो सिस्टम धीरे धीरे जाएगा या बहुत तेजी से मूव कर जाएगा? डेफिनेटली बहुत तेजी से मूव कर जाएगा। इसका मतलब कि हमने isothermal process लिया, बाहर से हीट मिल रही है, are you getting my point? लेकिन बाहर की हीट और अंदर की हीट एनर्जी कंटेंट में डिफरेंस है ना स्टूडेंट, तो जल्दी से मूव कर गया पिस्टन, तो वर्क क्या करेगा? थोड़ा सा ही करेगा। नहीं आया सर, नहीं आया समझ में। चलिए मैं अच्छे से समझाने के लिए और तुमको एक बात बताता हूं। मान लीजिए सिस्टम जो है ठेकेदार है, क्या है? ठेकेदार। ठेकेदार मतलब कॉन्ट्रैक्टर है, ऐसे मान लेते हैं। आपने देखा होगा अपने इंडिया में या कहीं भी कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, इनको सरकार पैसा देती, पैसा is you can treat to be money, money पैसा is equal to heat, heat को आप पैसा मान लीजिए, राइट? और वर्क तो करते ही हैं लोग। तो देखिए अगर आपने सरकार ने ठेकेदार को पैसा दिया तो ठेकेदार काम करेगा, और मान के चलते हैं कि ठेकेदार उतना ही काम करता है जितना सरकार पैसा देती है, जबकि ये सत्य नहीं। तो isothermal process में भी हम मान लेते हैं कि जितनी हीट दी वर्क उतना करेगा, क्योंकि net heat content delta H change in delta H zero आएगा, यानी कि उसकी हीट उतनी बरकरार रहेगी। लेकिन ऐसा होता नहीं है, लेकिन हम मान लेते हैं आइडियल। ठीक, मैं मुद्दे पे आता हूं स्टूडेंट्स। तो ठेकेदार क्या करता है, क्या जल्दी से काम कर देता है? अगर जल्दी से रोड बनवा देगा और सरकार से तो धीरे धीरे पैसा मिलना है क्योंकि सिस्टम ऐसा है, तो उसका क्या होगा? जेब ठंडी हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? और मैंने क्या कहा, अंदर की आग और बाहर का प्रेशर जितना ज्यादा होगा work done उतना अच्छा होगा। मैंने क्या बोला, अंदर की आग और बाहर का प्रेशर जितना ज्यादा होगा work done उतना अच्छा होगा। तो इसका मतलब ठेकेदार धीरे धीरे काम करेगा। चलिए मैं सिस्टम पे मूव करता हूं। अंदर का प्रेशर 10 एटमॉस्फेयर और बाहर का प्रेशर 1 एटमॉस्फेयर, तो work done बहुत कम हुआ, राइट स्टूडेंट्स? मान लो अंदर का प्रेशर 10 एटमॉस्फेयर ही रहा, बाहर का आपने 2 एटमॉस्फेयर प्रेशर कर दिया, फिर 3 कर दिया, फिर 4 कर दिया, फिर 5 कर दिया, फिर 6 कर दिया। देख रहे हैं आप क्या होगा, धीरे धीरे पिस्टन मूव करेगा और work done ज्यादा आएगा, क्योंकि उसकी हीट लॉस कम होगी, क्योंकि वो जितना वर्क कर रहा है सरकार से उतना पैसा लेता जा रहा है, राइट स्टूडेंट? तो उसको समझ में आ गया कि जल्दी काम करने में फायदा नहीं है, क्योंकि अगर मैं जल्दी से रोड बनवाऊंगा तो मेरी जेब ठंडी हो जाएगी, राइट? और धीरे धीरे करने लग गया। अंदर का प्रेशर 10 एटमॉस्फेयर, बाहर का 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9.9 हो गया बाहर का प्रेशर और अंदर का प्रेशर 10 एटमॉस्फेयर, यानी कि सिस्टम अब आ गया इक्विलिब्रियम पे। That means इसको हम बोलते हैं रिवर्सिबली वर्क हो रहा है students, right? Work done by the system isothermally, that is reversible process. क्यों? जितना ही जैसे ही सिस्टम मूव करेगा, अंदर का प्रेशर मान लीजिए 9.9 एटमॉस्फेयर हो गया और बाहर का ऑलरेडी 9.9 एटमॉस्फेयर है, तो सिस्टम इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा। फिर धीरे से आप उस पिस्टन को पत्थर पत्थर जो रखे हैं उससे धीरे से हटा लो, छोटा सा पेबल को हटा लो, फिर पिस्टन मूव करने लग जाएगा। Are you getting my point students? चलिए तो आप देख रहे हैं कि पहले पिस्टन बहुत तेजी से मूव कर रहा था, रिवर्सिबली work done था, और अब पिस्टन धीरे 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 जाना वही है, बहुत धीरे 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 जा रहा है। इसका मतलब जितना ये ठेकेदार बाहर से पैसा ले रहा है उतना ही काम कर रहा है। हालांकि ऐसा कोई ठेकेदार करता नहीं है, अपनी जेब में भी रखता है, लेकिन मान लेते हैं हम isothermal process की बात करें तो ठेकेदार जितना पैसा बाहर से ले रहा है गवर्नमेंट से, यानी कि हीट ले रहा है, जितना सिस्टम इज लाइक ठेकेदार कॉन्ट्रैक्टर, जितना ही हीट बाहर से ले रहा है उतना वर्क कर दे रहा है, तो इसको बोलते हैं रिवर्सिबली work done हो रहा है। तो बताइए बेटा, किसमें हीट कंटेंट यानी कि अंदर की आग ज्यादा है, हीट कंटेंट ज्यादा है सिस्टम का, पक्की बात है रिवर्सिबली में। इसीलिए हम कहते हैं work done by the system in isothermal process reversibly ज्यादा होता है as compare to irreversibly, right. Expansion की बात कर रहा हूं। चलिए ये दो तो हो गए, आइए कंप्रेशन की बात करते हैं। मान लीजिए इसी सिस्टम पे बाहर से कोई पिस्टन को दबा दे तो क्या होगा, प्रेशर बढ़ जाएगा एकदम। मान लो बहुत तेजी से दबा दे, बहुत तेजी से, तो क्या वो हीट जल्दी से बाहर फेंक पाएगा? क्योंकि isothermal वॉल है, हंड्रेड परसेंट तो isothermal होती नहीं है, कुछ तो वक्त लगेगा। इसका अंदर, अंदर की आग बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि ऊपर से पिस्टन नीचे दब रहा है और हीट जल्दी से बाहर थ्रो नहीं हो पा रही, क्योंकि isothermal process तो जितनी हीट अंदर बढ़ती है उतनी जल्दी बाहर भेज देता है, लेकिन इतनी जल्दी कैसे भेज देगा कोई यार, एकदम, आ, वो थोड़ी नहीं है कि चमत्कार टाइप का, टाइम तो लगेगा ना कुछ ना कुछ। यानी कि अंदर हीट कंटेंट बहुत बढ़ गया, इसका मतलब अंदर की आग बहुत बढ़ गई और बाहर का प्रेशर भी बहुत ज्यादा है। अंदर की आग और बाहर का प्रेशर जितना ज्यादा होगा work done उतना ज्यादा होगा। चलो अब ये तो हो गया irreversible compression during isothermal process, right. बहुत ही ज्यादा लग रहा है मुझे, फिर भी अभी कंपेयर करेंगे। मान लो यही धीरे धीरे अगर पिस्टन नीचे आता तो क्या होता, धीरे धीरे ये वॉल्स जो हैं isothermal वॉल्स हैं, ये धीरे धीरे हीट को बाहर फेंकती रहती हैं। तो जितना पिस्टन अंदर आता, हीट कंटेंट जितना बढ़ रहा था उतना हीट बाहर थ्रो हो रही थी, यानी कि हीट कंटेंट डेल्टा है जीरो रहता है। इसका मतलब ये चाहे हम कंप्रेशन की बात करें, reversible process यानी धीरे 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 है धीरे धीरे हौले हौले, तो चाहे एक्सपेंशन की बात करें चाहे कंप्रेशन की बात करें तो work done बराबर आ रहा है स्टूडेंट्स। क्या आप देख रहे हैं, क्योंकि बाय द सिस्टम वर्क हुआ धीरे धीरे तो जितना वर्क हुआ उतना ही ऑन द सिस्टम कंप्रेशन हुआ धीरे धीरे उतना ही वर्क आया, राइट स्टूडेंट्स। लेकिन आप देख रहे हैं कि जब कंप्रेशन तेजी से कर दिया इरिवर्सिबली, बहुत ही तेजी से स्टीपली, तो देख रहे हैं कि अंदर की आग बहुत बढ़ गई। तो चार स्टेप मैंने बताए स्टूडेंट्स isothermal के, दो रिवर्सिबल एक्सपेंशन एंड कंप्रेशन और दो इरिवर्सिबल, एक एक्सपेंशन और एक कंप्रेशन। तो सबसे ज्यादा अंदर की आग और बाहर का प्रेशर किसमें आया, आप बताइए मुझे, आप बताइए, मैं नहीं बताने वाला स्टूडेंट्स, आपको बताना पड़ेगा सबसे ज्यादा किसमें आपको लग रहा है कि अंदर की आग, मैंने एक ही स्लोगन दिया था, अंदर की आग और बाहर का प्रेशर जितना ज्यादा होगा work done उतना ज्यादा आएगा। तो सबसे ज्यादा अंदर की आग कब लगी आपको, यानी कि isothermal compression irreversibly, that was maximum students, are you getting my point? तो सबसे ज्यादा work done होता है isothermal कंप्रेशन में, राइट।
उसके बाद रिवर्सिबली चाहे एक्सपेंशन हो चाहे कंप्रेशन बराबर, और सबसे कम किसमें आया स्टूडेंट्स, बहुत तेजी से जो हुआ irreversible expansion isothermal process, right. मैंने कोई फॉर्मूला यूज नहीं किया और चार प्रोसेस के आपको work done कंपेयर करवा दिए। That work done during isothermal expansion irreversibly maximal, maximum, और देन रिवर्सिबल चाहे कंप्रेशन हो चाहे एक्सपेंशन बराबर, और सबसे कम isothermal process work done किसमें, एक्सपेंशन फास्टली हो, और सबसे ही कम, कम का मतलब है ही नहीं, zero, that external pressure zero है, फ्रीली मूव कर रहा है हमारा पिस्टन, यानी कि यहाँ पे हीट कंटेंट तो कुछ हुआ ही नहीं, क्योंकि एक कहने, कहने का स्लोगन है, नजदीकियों गैस के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, आइडियल गैस के मॉलिक्यूल्स, नजदीकियों और फासलों का हौसलों पे फर्क, स्त्री के हौसलों पे फर्क पड़ता नहीं, स्त्री, स्त्री नहीं है यहाँ पर, स्त्री का मतलब है speed, temperature and internal energy. मैं फिर से बोलता हूं, नजदीकियों और फासलों का स्त्री के हौसलों पे फर्क पड़ता नहीं in case of ideal gas. Are you getting my point students? चलिए आज का वीडियो यहीं पे कंप्लीट करते हैं और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और बोर्ड पे जब फॉर्मूला वाइज समझाऊंगा तो वेदांतु यूट्यूब चैनल पे जल्दी मिलूंगा आपसे, मैं जल्दी आने वाला हूं, लेकिन तब तक आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अच्छा लगे तो शेयर करें। Okay students, bye.